साहरनपुर में आज निकाई चुनाव को लेकर आम आदमी पार्टी द्वारा इस सभा का आयुजन किया गया जिसमें दिल्ली से आई संजे सिंग राश्टी परवक्ता ने भाजपा पर चमकर हमला बोला वहीं उन्होंने वार्ट बासर्ट के पार्ट से परत्यासी पसीम राजा को वोट देने की अपील की इस मौके पर आम आदमी पार्टी के चिला से विजे द्वीजे द्विया भी मुझूद रहे आम आदमी और दूसरी पार्टी पे क्या नारा लगता है देश का नारा लगता है अपना नारा जोड़ार तरीके से लगाईएगा देश का नियता कैसा हो आम आदमी जैसा हो क्योंकि इस हिंदों की पार्टी नहीं है सिर्फ मुसल्मानों की पार्टी नहीं है सिर्फ सिक्खों की पार्टी नहीं है सिर्फ इसारियों की पार्टी नहीं है ये इस मुज़ के हर आम और फार एक सुतीस करोड हिंदु सुलानों की पार्ट यह बात की घ्यादियती नहीं करते हैं ये भारत माता की चेह लड़ाने वालों को इन बात पार्णों को मैं कहना चाहता हो भारत माता खुस तब होगी जब उसके सारे प्रेटों के चेहरे पर उचाहे हिंदु हो, मुसल्मान हो, सिक्क हो, इसाई हो, अगरा हो, पिछला हो, गलित हो, सबर हो जब सभी के चेहरों पर मुस्कान होगी, सभी के हाथों को काम होगा अब तब भारत माता सुसोगी, कोई हैं माता, किसी जो तक्रीफ दो के खुछ नहीं रह से तो इसलिए मैं कहना चाहता हूँ, ये जूट बोलने वाले लोग है, ये आपके बीक में अफ़ाफ पैदाने वाले लोग है देश के लोगों को नोडबंदी के नाम पर तबाह कर दिया, व्यापारी लुट गिया, मजदोर लुट गिया, नौजवान लुट गिया, हर आदमी बर्बाद हो गया और नोडबंदी लागू करके, तुगलगी फर्मान जारी करके, आप जुट बोलने का काम करते हो अगर आदम बाद खत्म हुआ, तो कश्मीर क्यों जन्रा है मुदी भी जरा बताओ, अगर नक्सल बाद खत्म हुआ, तो सुक्मा में 36 गर्ज के अंदर हमारे जवान क्यों सही हो रहे हैं जरा हमको बताओ, अगर काला धन खत्म हो गया, तो आमिक साह का बेटा, चैस साह, 16, साहजार परसेंट मुनाफा कैसे कमाता है, इसका जवाब दो, देश को गुमडाह करने की पोस्स्स मत करो, तो नहीं कह रहे हैं, आम आदमी पार्टी नहीं कह रही है, अभी अमेरिका की एक मैट जीन ने खुलासा किया है, अमेरिका की मैट जीन है, वो हो, उसकी लिएकार दिया गया है, कि नोडबन्दी के एक साल पूरे होने पर, देश के सोव अमीरों की संपत्ती में, 26% का इजाफा हो गया, अडानी की संपत्ती, 66% बल गई, अमभानी की संपत्ती, 66% बल गई, बाबाराम्रेयों की संपत्ती, 71% बल गई, और अमिर्सा के बेटे, शैसा की संपत्ती 16000 परसें पर दी 16000 परसें अभी दिए क्या दो जी काफी नाराज होने था रास्ते कि मुझसे बोले मोदी ने अब तक निकास नहीं किया मैंने कए तुम्मा मालू नहीं मोदी में बहुत इकास किया इस देश में जाब जैसे जी को देते हो मेरी बात का भी जवाब दे ना भाईो बेरो बताओ देश में 80 रुपए एक प्रीय किलो प्यार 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 प नहीं is कर रह आपको दिखने नहीं हुआ मैं मोई बारे में एक Bासे ना गए योगी में साथ महीने पहले इनकी सरकार वनी योगी बाबा की योगी बाबा बोले ना भरस्टाचार ना गुंदा राज अपकी बार भात्पा सरकार उत्तर प्रदेश के जन्ता ने 325 सीटे देदी बार की जन्ता पार्टी को 325 सीटे देदी लेकिन किसी भी जिले का अफ़ार उठा कर देखिये तो सरसंद से झुप चाता है कहीं 6 साल की बच्चे के साथ बलाबकार कहीं 11 साल की बच्चे के साथ बलाबकार कहीं किसी महिला के साथ गैंग रेप और हुद की हच्चा इलहाबाद में चार महिलाओं की एक परिवार के अंदर गैंग रेप करके हट्टा कर दी गई उस सरकार पर ठिकार है जो माताओं बहनों को सुरक्षा नहीं दे सकती है गुंदा गर्टी से उस्तक पर देश चलना है आज किसी दिए में टेंटी रोमियों बनाकर भाज़ भाज़ पाई बाप और बेटी साथ में जा रहे है पकल के त्रीट देते हो बाप कहता है मेरी बेटी है बाज़ पाई कहते है तुम तो रोमियों हो भाई बहन साथ में जा पकल के स्टीड दिया भाई कहता है मेरी बेहन है बाज़ पाई कहते हैं तुम तो रोमियों हो यहालत कर दिये उस्तक प्रदेश को छे महीने के अंदर योगी ने यूपी को अपराज प्रदेश बनाने का काम किया है अपराज प्रदेश और भारती जंटा पाटी के लोगो आफ सीजन में कभी सिन के चक्चर में मर जाते हैं मौत पा सिलसिना अब तक रुका नहीं है चार महीनों में एक हजार से ज़्यादा मासूम बच्चों की मौत दिमागी उखास से हो गई है और तुम लोगी जी कहते हो हम करहिया की जनमास्ट मी मनाएंगे धूंधां से चाहते हैं लेकिन एक हजार करहिया जो दिमागी उखास से गोरफपुर के मेडिकल पालेट में मर रहे उनका जवाद कौन देगा उनका जवाद देदो तो हम भी करहिया की जनमास्ट मी मनाना चाहते हैं तुम कहते हो हम दिपावली दो लाग दिये जलाना चाहते हैं हम कहत तीस अजाद लोगों की मौत हुई उनके घरों के जो दिये बुछ गए उसको जलाने का काम कौन करेगा उनके घरों के जला दो हम को घरों की तिये हिंदु मुसल्मान विलके पुरे हिंदुस्तान में जलाना चाहते हैं तुम भी उपुफी की बाते करते हो तुमारा एक पद्दिमा फिरायत है संगीत सौन वो कहता है ताज महल जो दुन्या के तस आस्चर में सामिल है ताज महल जो मुहबत का प्रदीख है कहता है ये ताज महल मुगलो ने बनाया इसको तोड़ा लो अरे मैं तो कहना चाहता हू प्रदेश को तुम्हारे चच्चा नरंदर मोदी जिस लाज किले से तिरंगा जंगा पहराते हैं वो भी मुगलो ने बनाया उसको तोड़ाता है तुम्हारा एक भात्पा का प्रदेश का तर्च भिहार का करता है नरंदर मोदी के खिलाफ को बोलेगा तो उसका हाथ काट तुम हिंदूस्तान को पाकिस्तान बनना चाहते हो तुम हिंदूस्तान को तारवान बनना चाहते हो इस सहारत्पूर के थार्थ पे मैं खड़ा हो के कह रहा हूँ एक बार नहीं, एक हजार बार नरंदर मोदी के खिलाब बोलो रहा हाथ भैर सार जिसको कातना है बाच के दिखाओ पार्च जिन्दा पार्टी राजणा सिंह, पंकर सिंह, नीरा सिंह, कल्यान सिंह, राजपेश सिंह, रमन सिंह, अभिसे hierarchy सिंह, प्रेम कुमिल, अनुराप ठापूल, असंद्रा राजे, लिशियन सिंह, एकी परिवार की पार्टी और यह कि तक कि सब बरी पार्टी, कॉम्रस चाचा नहरू, बिटिया इंगा, बिद्वा राजू, बिद्वा संजे, बहुन सोलिया, बिद्वा राहु, बिद्वा प्रेमका, तामाद पाध्रा, एक ही परिवार की पार्टी, पार्टी कहा जो रहता हूं? बाटी है, ये पाटिया नहीं चल रही है, प्राइबेट इंटे कमपनिया चल रही है, या रखना, हमसे कहते हैं, पंजे को वोड़ते दो, कमल को वोड़ते दो, साहिकी को वोड़ते दो, लालते दो, नहीं, आप कस्तारा कस्तारा वोड़, इनके परिवारों को जा रहा है, यहाजारों करोर पटी बनते जारे हैं और आप हाथ में तकोरा लेकर इनके सामबे भुखारी बनते जारे हैं भिखारी मेरी बात जूए लगे तो मुझे माफ़ करें लेकिन क्या हज़ग करती है इस मुल्की अमित्साओ का बेटा सुना नाजार को पूटा है और आदिवासी महिला कुईला देदी छारगंग में जिसकी 11 साल की बच्ची भाद भाद पैके मर जाती है इसके लिए जिम्मेदार कौन है क्या हमारे घरों के बच्चे विधायत ने बन सकते क्या हमारे घरों के बच्चे सांसत ने बन सकते क्या हमारे भाईों के बच्चे पासर भी बन सकती लेकिन तुमने त्रिकदारी ने रखी ये पुरे हिंदुस्तान की इस देश बार चला में वोट लिने के लिए दाना तो याद रखना इस देश में राजियती की कंदगी को साफ करने के लिए चालों की जरूरत है आम आगनी की आवाज के बुलंद करने के लिए चालों की जरूरत है आटो वाले रिखसे वाले चावाले ठेले वालों की आवाज के बुलंद करने के लिए गरीबों की आवाज के बुलंद करने के लिए चालों की जरूरत है छिल्नी वालों ने जारू चलाइगी, यूपी वालों को तो छारू चलाने पड़ेगे. कि अमट विक रहा है चमन भिक रहा है वाजारू में राधा का तन भी नहीं दो पह्ता है इस वतन का सवदा करने वालों से इस वतने के लिए साहराद मेर्पूर के लोग साहथ इसी विज्वास इसी यकीन इसी भरोसे के साथ मैं अपनी बात को सबाद करूंगा इंकलाब